दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, पटना ने वैक्सीनेशन में देश में बनाया तीन रिकॉर्ड, सर्वाधिक टीकाकरण करने वाला पहला जिला। सात नगर निकाय में हंड्रेड प्रतिशत वैक्सीनेशन, एक दिन में एक लाख छत्तीस हजार पाँच सौ साठ लोगों ने लिया टीका। जी हां, पटना में रिकॉर्ड का टीका लग रहा है। जिले के सात नगर निकाय में हंड्रेड प्रतिशत वैक्सीनेशन हो गया है। इसके साथ ही जिला और शहर में भी वैक्सीनेशन के आंकड़ों ने देश में रिकॉर्ड बनाया है। एक दिन में एक लाख छत्तीस हजार पाँच सौ साठ वैक्सीनेशन ने पूरे देश में पटना का मान बढ़ाया है। पटना में कोरोना संक्रमण से बचाव को लेकर वैक्सीनेशन पर फोकस किया जा रहा है। पटना के लोग भी वैक्सीनेशन में आगे आ रहे हैं, जिससे रिकॉर्ड बनता जा रहा है। सबसे पहले रिकॉर्ड की बात करें तो पटना सर्वाधिक टीकाकरण करने वाला देश का पहला जिला बन गया है। वहीं दूसरे रिकॉर्ड की बात करें तो पटना जिला एक दिन में एक लाख से अधिक टीका लगाने वाले देश के पांच जिलों में शामिल हो गया है। और फिर तीसरे रिकॉर्ड की बात करें तो पटना जिले के सात नगर निकाय में हंड्रेड प्रतिशत वैक्सीनेशन हो गया है, जिसमें नगर परिषद मोकामा, बाढ़, बख्तियारपुर, फतुहा, खगौल, फुलवार शरीफ और दानापुर शामिल है। अगली बड़ी खबर, बिहार में तेरह अगस्त से खुल जाएंगे सिनेमा हॉल, जानिए गाइडलाइन। जी हां, बिहार में सात अगस्त से शुरू अनलॉक के पांचवें चरण में सिनेमा घरों को खोलने का आदेश तो दे दिया गया, लेकिन वे अभी खुले नहीं है। संचालक कोरोना वायरस से बचाव के गाइडलाइन के साथ तेरह अगस्त से सिनेमा घर चालू करेंगे। इसी बीच कोई नई फिल्म रिलीज नहीं होने के कारण भी समस्या आई है। माना जा रहा है कि सिनेमा घर हिंदी में डब फिल्म कंजूरिंग के साथ खुलेंगे। बिहार में नीतीश सरकार कोरोना वायरस संक्रमण में आई उल्लेखनीय कमी के बाद राज्य को धीरे धीरे अनलॉक कर रही है। इसके तहत सात अगस्त से अनलॉक पाँच में कई छुट्टी दी गई है। सिनेमा घरों को भी पचास फीसदी सीटों के साथ खोलने की अनुमति दे दी गई है, जो कि राज्य में तेरह अगस्त से पूर्णतः खुल जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में बीएड प्रवेश परीक्षा तेरह अगस्त को, राज्यपाल ने दिए कई जरूरी निर्देश। बिहार में कोरोना की दूसरी लहर थमते ही बीएड प्रवेश परीक्षा की तिथि तय हो गई है। तेरह अगस्त को दो सौ छिहत्तर केंद्रों पर होने वाली बीएड प्रवेश परीक्षा की तैयारी तेज हो गई है। राज्यपाल एवं कुलाधिपति फागू चौहान ने शनिवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से तैयारियों की समीक्षा की और कई आवश्यक निर्देश भी दिए हैं। बताया गया कि परीक्षा में कुल एक लाख छत्तीस हजार सात सौ बहत्तर परीक्षार्थी शामिल होंगे। बैठक के दौरान राज्यपाल ने आदेश दिया है कि बीएड प्रवेश परीक्षा को स्वच्छ एवं कदाचार मुक्त कराए। परीक्षा आयोजन के दौरान कोरोना प्रोटोकॉल का सख्ती से पालन होना चाहिए।
अगली बड़ी खबर, पंचायतों में सहायक की तैनाती शुरू। बिहार में 15 अगस्त से गांव में ही बनेगा जातीय आवासीय और आय प्रमाण पत्र। जी हां, बिहार में अब किसी को भी जाति, आय व निवास और अन्य प्रमाण पत्रों को बनाने के लिए अंचल जाकर लंबी लाइन लगने की आवश्यकता नहीं होगी। अब इसके लिए ऑनलाइन आवेदन के बाद उसको प्राप्त करने का कार्य पंचायत स्तर पर ही पूरा हो जाएगा। पंचायती राज विभाग के हालिया आदेश में आगामी पंद्रह अगस्त तक इससे संबंधित आरटीपीएस अर्थात right to public services counter की सुविधा पंचायत स्तर पर ही प्रभावी हो जाएगी। बड़ी खबर, बिहार के लिए अच्छी खबर, अब फोन पर ले सकेंगे अस्पताल जैसी ओपीडी सेवा, ऐसे मिलेगी सुविधा। जी हां, कोविड के दौरान ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले मरीजों को डॉक्टरी सलाह देने के लिए स्वास्थ्य विभाग द्वारा प्रारंभ की गई इस संजीवनी योजना अब शहरी क्षेत्र में लोगों के फोन पर भी मौजूद रहेगी। स्वास्थ्य विभाग शहरी क्षेत्र में मोबाइल पर अस्पतालों की तरह ओपीडी सेवा शुरू करने जा रहा है। सितंबर तक यह काम प्राथमिकता के आधार पर होगा। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने रविवार को बताया कि इस संजीवनी प्लेटफॉर्म काफी कारगर साबित हो रहा है। कोविड के दौरान ग्रामीण क्षेत्रों में जब डॉक्टरी सलाह लेने में मरीजों को दिक्कत हो रही थी, उस वक्त विभाग ने यह सेवा शुरू की थी। आपको बता दें कि अब स्वास्थ्य विभाग इस सेवा से विशेषज्ञ डॉक्टर को जोड़ रहा है। इसके साथ ही शहरी क्षेत्र में भी इस संजीवनी सेवा लोगों के मोबाइल पर देने का काम हो रहा है। मोबाइल पर सेवा प्रारंभ होने के बाद मरीज मोबाइल पर ऐप के जरिए अस्पताल की तरह ओपीडी सेवा का लाभ ले सकेंगे। योजना को विस्तार देने पर करीब करीब सभी काम हो चुके हैं। सितंबर महीने से शहरी क्षेत्र में इस संजीवनी ओपीडी सेवा लोगों के मोबाइल पर प्रारंभ हो जाने की संभावना है। बड़ी खबर, बिहार के ज्यादातर जिलों के लिए अलर्ट, बारिश से अधिक वज्रपात का खतरा। जी हां, बिहार में मानसून अब अलग ही रंग दिखाएगा। राज्य के ज्यादातर जिलों में हल्की बारिश होने की उम्मीद पटना के मौसम विभाग केंद्र ने जाहिर की है। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी समेत पूरे प्रदेश में अगले तीन दिन हल्की बारिश होने के आसार है। साथ ही मौसम विज्ञानियों का कहना है कि मानसून के दौरान इस तरह का मौसम सामान्य बात है। राज्य में तीस सितम्बर तक मानसून की बारिश होती है। बड़ी खबर, पटना में गंगा ने धरा रौद्र रूप, सोन भी लाल निशान छूने के बेताब, दियारा में फैला पानी। जी हां, गंगा का उफान रोज तेज हो रहा है। बक्सर से कहलगांव तक यह नदी रविवार को पांच जगहों पर लाल निशान से ऊपर चली गई है। मनेर में सोन भी अब सीमा पार कर गया है। अच्छी बात यह है कि तीन दिन में हुई पुनपुन अपनी सीमा में चली गई है, लेकिन कोसी का जलस्तर एक बार फिर बढ़ा है और वह खगड़िया के साथ कटिहार में भी लाल निशान को पार कर गई है। राज्य में दूसरी नदियों का जलस्तर तेजी से घट रहा है। बिहार में प्रवेश करने के साथ गंगा पांच जगहों पर लाल निशान को पार कर गई है। बक्सर में रविवार को इसका जलस्तर 33 सेंटीमीटर बढ़ा है और लाल निशान से 11 सेंटीमीटर ऊपर चली गई है। पटना के गांधी घाट में यह तो लाल निशान से पचासी सेंटीमीटर ऊपर बहने लगी है। दीघा में भी कल 26 सेंटीमीटर ऊपर चढ़कर लाल निशान से 27 सेंटीमीटर ऊपर बहने लगी है। इसके अलावा हाथीदह में बहत्तर सेंटीमीटर तो कहलगांव में इक्यावन सेंटीमीटर ऊपर बह रही है।
अगली बड़ी खबर, गंगा, बूढ़ी गंडक और लोकायन नदी के उफनाने से पटना, नालंदा सहित इन जिलों में लोगों को सताने लगा है बाढ़ का डर। जी हां, राजधानी पटना में गंगा नदी उफान पर है। साथ ही राज्य के अधिकांश स्थलों पर गंगा सहित सात नदियां लाल निशान के पार बह रही है। इस कारण नदी के निचले इलाकों में जनजीवन प्रभावित हुआ है। पटना के अलावा समस्तीपुर, नालंदा और जहानाबाद जिले में बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है। आईएमडी की आधिकारिक जानकारी के मुताबिक आगामी तीन से चार दिन तक लगभग समूचे बिहार में बारिश होगी। विशेष रूप से 9 अगस्त को मानसून उत्तर मध्य, उत्तर पश्चिम, उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्व बिहार के जिलों में मानसून खास तौर पर सक्रिय रहेगा। 10 अगस्त से इसकी सक्रियता पूरे प्रदेश में होने की संभावना है। वहीं भारी बारिश को देखते हुए आपदा विभाग भी एक्टिव हो गया है। बड़ी खबर, पीएम किसान स्कीम के तहत 9 अगस्त यानी आज दो करोड़ छत्तीस लाख किसानों को मिलेंगे चार हजार सात सौ बीस करोड़ रुपए। जी हां, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत 9 अगस्त यानी आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रदेश के दो करोड़ छत्तीस लाख किसानों को चार हजार सात सौ बीस करोड़ रुपए सीधे उनके खाते में ट्रांसफर करेंगे। आपको बता दें कि अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर माह की धनराशि प्रति किसान को दो हजार रुपये भेजी जाएगी। केंद्र सरकार की ओर से संचालित प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में लगभग 18 लाख किसानों को बत्तीस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए जाएंगे। इसमें वह किसान भी शामिल है जिन्हें एक बार से लेकर आठ बार तक धनराशि दी गई है। इसी तरह प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से दो करोड़ से अधिक किसान जुड़े हैं और इस योजना से पच्चीस लाख साठ हजार से अधिक किसानों को बाईस सौ आठ करोड़ रुपए की क्षतिपूर्ति दी गई है। बड़ी खबर, बिहार में पंचायतों के लिए सरकार ने खोला खजाना, बाईस हजार करोड़ रुपए से बदले की गांव की सूरत। जी हां, बिहार में सरकार अगले पांच वर्षों में पंचायती राज संस्थाओं के विकास पर बाईस हजार एक सौ तिरासी करोड़ खर्च करेगी। पांचवें राज्य वित्त आयोग के अनुशंसा पर यह राशि हर वर्ष प्राप्त होगी। वित्तीय वर्ष दो हजार बीस इक्कीस में पंचायतों को सत्ताईस सौ चौसठ करोड़ रुपए राशि दी गई है। अब वित्तीय वर्ष दो हजार इक्कीस बाईस में यह राशि बढ़ाकर उनचालीस सौ छह करोड़ रुपए मिलेगी। वित्तीय वर्ष दो हजार बाईस तेईस में पंचायती राज संस्थाओं पर कुल पैंतालीस सौ उनसठ रुपये तो वित्तीय वर्ष दो हजार तेईस चौबीस में इक्यावन सौ तेईस करोड़ रुपये और पांचवें वर्ष अंठावन सौ इकतीस करोड़ रुपये दिया जाएगा। आयोग ने त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थाओं के बीच राशि का वितरण भी कर दिया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में सब्जी उपजाने वाले किसानों को नहीं होगी पूंजी की कमी, बीस जिलों में शुरू होने जा रही है योजना। जी हां, बिहार के सब्जी उत्पादकों के लिए अच्छी खबर है। राज्य सरकार द्वारा प्रखंड स्तरीय प्राथमिक सब्जी उत्पादक सहयोग समितियों से संबद्ध किसानों को सहकारी बैंक के माध्यम से ऋण सुविधा मुहैया कराई जाएगी। इसके लिए सहकारिता विभाग की ओर से डेढ़ लाख सब्जी उत्पादकों को किसान क्रेडिट कार्ड दिया जाएगा। इससे सब्जी किसानों की पूंजी की समस्या दूर होगी।
इस काम में राज्य के सहकारी बैंक मदद करेंगे। विभाग के एक उच्च पदस्थ अधिकारी ने बताया कि राज्य के सब्जी उत्पादकों को ऋण सुविधा देकर प्रोत्साहन एवं बढ़ावा देने का प्रयास किया जा रहा है। पहले चरण में पच्चीस हजार सब्जी उत्पादकों को किसान क्रेडिट कार्ड देने की प्रक्रिया चल रही है। वहीं आपको बता दें कि पहले चरण में राज्य के बीस जिलों को शामिल किया गया है, जिसमें भोजपुर, बक्सर, छपरा, गोपालगंज एवं सिवान, पटना, नालंदा, वैशाली, समस्तीपुर, बेगूसराय, मुजफ्फरपुर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, शिवहर, सीतामढ़ी, दरभंगा, मधुबनी, सहरसा, मधेपुरा, सुपौल जिले में गठित प्राथमिक सब्जी उत्पादकों को सहयोग समितियों से जुड़े पच्चीस हजार किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड मुहैया कराया जाएगा। बड़ी खबर, बिहार में जल्द ही दस हजार पदों पर होगी बम्पर बहाली, जानिए कहां कितनी है नौकरियां। जी हां, बिहार में सरकारी नौकरी चाहिए तो यह खबर आपके लिए खास है। अगले कुछ महीनों के दौरान बिहार में दस अलग अलग वैकेंसी में दस हजार से अधिक पदों पर बम्पर बहाली होने जा रही है। इसके अलावा पुलिस विभाग में स्पोर्ट्स कोटा से बहाली की प्रक्रिया जारी है। बिहार में कर्मचारी राज्य बीमा निगम में भी डॉक्टरों के छत्तीस पदों को एक बहाली के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। बिहार के राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामसूरत राय ने बताया कि बिहार में जल्द ही दस हजार से अधिक पदों के लिए वैकेंसी निकाली जाएगी। उन्होंने बताया कि चार हजार तीन सौ तिरपन राजस्व कर्मियों, सत्रह सौ अड़सठ आमीन और तीन हजार आठ सौ तिरासी डेटा एंट्री ऑपरेटर की भर्ती की प्रक्रिया जल्दी शुरू की जाएगी। अगली बड़ी खबर, डीएलएड फेस टू फेस परीक्षा 2022 के आवेदन फॉर्म जारी। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने द्विवर्षीय diploma in elementary education face to face प्रशिक्षण सत्र 2020-22 के प्रथम वर्ष और प्रशिक्षण सत्र 2019-21 के द्वितीय वर्ष के सैद्धांतिक विषयों की परीक्षा के लिए ऑनलाइन परीक्षा आवेदन पत्र भरने व शुल्क जमा करने को लेकर विस्तृत नोटिस जारी किया है। ऑनलाइन परीक्षा आवेदन पत्र बीएसबी की वेबसाइट www.secondary.biharboardonline.com पर उपलब्ध है। बिहार बोर्ड के अनुसार बिना विलंब शुल्क के परीक्षा आवेदन पत्र भरने व परीक्षा शुल्क जमा कराने की तिथि 9 अगस्त से लेकर 19 अगस्त तक निर्धारित की गई है। आवेदन भरने व शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 20 अगस्त 2021 है। वहीं विलंब शुल्क के साथ आवेदन भरने व शुल्क जमा कराने की अंतिम तिथि 24 अगस्त 2021 तय की गई है। और अंत की बड़ी खबर, बिहार बोर्ड मैट्रिक इंटर के डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड डाउनलोड करने की डेट बढ़ी। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मैट्रिक और इंटरमीडिएट बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड डाउनलोड करने की डेट बढ़ा दी है। अब अभ्यर्थी 12 अगस्त 2021 तक अपने डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही जिन अभ्यर्थियों का रजिस्ट्रेशन 8 अगस्त तक किया जाएगा उनका डमी एडमिट कार्ड 9 अगस्त 2021 को जारी किया जाएगा। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में सब्जी उपजाने वाले किसानों के लिए किसान क्रेडिट कार्ड योजना किसानों के लिए सही साबित होगी या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।